आशीष गुड मॉर्निंग। आज पहले तो l&T के नंबर्स पर मार्केट रिएक्ट करेगा और यहाँ पर आप गौर करें तो प्रॉफिटेबिलिटी का आंकड़ा आया चार हज़ार तीन सौ छियानवे करोड़, उम्मीद से बेहतर है। रेवेन्यू भी इनफैक्ट एक बीट है 67,000 करोड़ के आसपास। एबिटा लेवल पर हालांकि 7,520 करोड़ का अनुमान था, 7,234 करोड़ कंपनी ने डिलीवर किया है। मार्जिन एक्सपेक्ट कर रहा था मार्केट 11.4% के आसपास आएंगे, ये सब 11% पर हैं। ऑर्डर इनफ्लो के लिहाज से ये साल अच्छा रहा है। इस पर्टिकुलर क्वार्टर में कंपनी कह रही है कि रिकॉर्ड ऑर्डर विंस करीब 3 लाख करोड़ के, इंटरनेशनल ऑर्डर्स करीब 38% पूरी ऑर्डर बुक का हिस्सा बन गए हैं और अच्छी खासी पाइपलाइन है। इनफैक्ट अगले साल के लिए यानी कि एफ आई ट्वेंटी फाइव के लिए कंपनी कह रही है 12 लाख करोड़ के ऑर्डर्स ये जीतती हुई दिखाई देगी। अब उस लिहाज से अगर आप गाइडेंस देखेंगे तो एक ऑर्डर इनफ्लो में एक साइजेबल अपटिक की बात कर रहे हैं। टॉप लाइन में कह रहे हैं 15% ग्रो होती हुई दिखाई देगी, लेकिन एफ आई ट्वेंटी फाइव के लिए जो मार्जिन का गाइडेंस है वो थोड़ा सा निराशाजनक है। 8.25% के मार्जिन्स कह रहे हैं, यानी कि आगे मार्जिन्स और कॉन्ट्रैक्ट होते हुए दिखाई दे सकते हैं, ये कंपनी का बयान है। तो ये स्टॉक आप सबसे पहले रेडार पर रखेंगे। टीवीएस मोटर जैसे एक्सपेक्टेड था वैसा ही एकदम बढ़िया परफॉर्मेंस। प्रॉफिटेबिलिटी का आंकड़ा 485 करोड़ पर आता हुआ, 8,170 करोड़ के करीब इनका रेवेन्यू है। एबिटा मार्जिन्स आप देखेंगे तो 11.3% और लगातार तीसरा क्वार्टर जहां पर 11% के ऊपर के मार्जिन्स कंपनी डिलीवर करती दिखाई दी है। एबिटा ग्रोथ खुद करीब 926 करोड़ के आसपास आती हुई दिखाई दी है। अब ओवरऑल रिकॉर्ड कंपनी ने किया है हाईएस्ट एवर रेवेन्यू एफ आई ट्वेंटी फोर में और ईवी सेल्स में 100% तक की ग्रोथ दर्ज हुई है, तो नतीजे अच्छे हैं। आ, इसके साथ ही आज बैंक ऑफ बड़ौदा रेडार पर रहेगा, जहां पर बॉब वर्ल्ड जो कंपनी का ऐप है उससे जो आरबीआई ने रिस्ट्रिक्शंस लगाए थे अक्टूबर 23 में वो हटा दिए हैं। अब कंपनी बॉब वर्ल्ड पर कस्टमर्स की ऑनबोर्डिंग दोबारा शुरू कर सकती है, तो इनके लिए एक बड़ा रिलीफ है। इस कंपनी के लिए भी आप कह सकते हैं 6 से 7 महीनों में आरबीआई की तरफ से रिलीफ आया है, जैसे हमने देखा था बजाज फाइनेंस के केस में। टाटा पावर भी फोकस में रहेगा। टाटा पावर के नंबर्स रेवेन्यू के तौर पर आप देखेंगे तो एक बीट है 15,847 करोड़, एबिटा में करीब 21% तक का इजाफा, 2,331 करोड़ का फिगर, मार्जिन 14.5% के आसपास आ, रहे हैं और मुनाफे का फिगर अगर आप देखेंगे इसमें 15% तक की ग्रोथ दर्ज होती हुई दिखाई दे रही है। कंपनी ने इनफैक्ट अच्छी खासी गाइडेंस दी है कि कैसे अपने बिजनेस को दरअसल एफ आई ट्वेंटी सेवन तक पूरी तरह से ये डबल करते हुए दिखाई देंगे, तो वो इनफैक्ट ज़्यादा उत्साहित कर सकता है मार्केट को। आ, दूसरे नंबर्स में आप बीएसई का परफॉर्मेंस देखेंगे, प्रॉफिटेबिलिटी फ्लैट है, आ, लेकिन यहाँ पर इन्होंने प्रोविजन की है सेबी की जो रेगुलेटरी फी है उसके तहत, तो 170 करोड़ की प्रोविजनिंग आई है। रेवेन्यू में 31% का इजाफा, ऑपरेटिंग प्रॉफिट 4.5% बढ़ता हुआ, मार्जिन्स हालांकि कुछ कुछ कॉन्ट्रैक्ट जरूर हुए हैं। कल्पतरु प्रोजेक्ट्स के नंबर्स आए, वहाँ पर डिसेंट परफॉर्मेंस देखने को मिला है। सुला विनयार्ड्स रेडार पर रहेगा आज, जहाँ पर प्रॉफिटेबिलिटी में इतनी खासी कुछ ग्रोथ नहीं, लेकिन रेवेन्यू और इबिटा में ठीक ठाक प्रदर्शन है। मार्जिन्स थोड़े से कॉन्ट्रैक्ट जरूर हुए हैं, लेकिन ओन ब्रांड का वॉल्यूम और वैल्यू बेस कुछ बेहतर होता हुआ दिखाई दिया है, तो वो स्टॉक भी इनफैक्ट कई सारी कंपनियाँ हैं जिन पर नम, नंबर्स के लिहाज से रिएक्शन रहेगा। बजाज कंज्यूमर के नंबर्स ओके हैं, लेकिन बायबैक का अप्रूवल आ गया 166 करोड़, टेंडर रूट से बायबैक दो सौ नब्बे रुपए प्रति शेयर, इन सब पर आज फोकस रहेगा।
हम्म सब रखिए रडार पे। आ, कल वोडाफोन आइडिया में सिटी ग्रुप ने माल छोड़ दिया।
हम्म।
हम्म वो एक लार्ज ट्रेड हुआ था, उसका अपडेट है सिटी ग्रुप ग्लोबल मार्केट्स ने 19 करोड़ शेयर्स बेचे।
कल ही तो कह रहे थे बीस रुपये टारगेट भी है, पच्चीस का टारगेट।
ना ना पच्चीस रुपए का उन्होंने, हालाँकि अलग अलग विंग्स होंगे, किसी ने उनकी ब्रोकरेज ने बोला होगा पच्चीस का लक्ष्य है, इधर वाले ने सोचा नहीं नहीं हमें तो अच्छा नहीं लग रहा है।
हम्म। यह हो सकता है दोनों में बात ही ना होती हो।
हाँ दोनों में बात ही नहीं होती, सच तो यही है। तो अच्छा खरीदने वाला गिजालो मास्टर फंड है, तो मार्केट इन्वेस्टर चेक इन हो रहा है, पर ठीक है, ये स्टॉक भी रडार पर रखिएगा। और भी इंटरेस्टिंग स्टॉक्स हैं, सीधा साधा में चर्चा होती रहेगी। क्विकली छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के उस पर जब लौट के आएँगे ना तो आज का इवेंट्स कैलेंडर और कमोडिटी स्ट्रैटेजी।